खरगोन जिले के बिस्टान थाना क्षेत्र के ग्राम बांसखेड़ी में रात करीब दो बजे अज्ञात बदमाशों द्वारा आश्रम के बाबा के साथ की गई मारपीट और रुपये चुराने का मामला पुलिस ने मात्र दो ही दिन में सुलझा लिया है।
पुलिस ने बाबा से मारपीट कर रुपए चुराने वाले बदमाशों को महज अड़तालीस घंटे में गिरफ्तार करने का दावा किया है। चार आरोपितों में से दो को गिरफ्तार कर नौ हजार रुपए की नकदी और दो मोबाइल जब्त किए हैं, जबकि दो आरोपित अब भी फरार हैं। एस डी ओ पी संजू चौहान ने बताया कि सात मई को फरियादी भोला बाबा ने रिपोर्ट दर्ज कराई थी। मारपीट करने वाले सभी लोग मुंह पर कपड़ा बांधे हुए थे। फरियादी की रिपोर्ट पर अपराध दर्ज कर विवेचना में लिया गया। आरोपितों की तलाश के दौरान संदिग्ध को हिरासत में लेकर गहन पूछताछ की गई, जिसमें इन्होंने अपने साथियों के साथ मिलकर घटना को अंजाम देना स्वीकार किया। आरोपियों को अड़तालीस घंटे के भीतर गिरफ्तार करने पर एस पी ने टीम को पाँच हजार रुपए का इनाम घोषित किया। Bureau report, Khargone.
Khargone के पहाड़ पहाड़ सिंहपुरा निवासी दीपक सोनी उर्फ भोले बाबा, जो कि नौ दस साल से बिस्टान थाना क्षेत्र के बांसखेड़ी में हनुमान मंदिर के पास आश्रम बनाकर रह रहे थे। दिनांक छह जून को रात्रि करीब दो बजे कुछ अज्ञात चोर चोरी करने के उद्देश्य से आए, जिस पर बाबा ने उनको देखकर उस विरोध किया, जिसके चलते चोरों द्वारा उन पर मारपीट की गई और वहां पर आश्रम में रखे हुए बाईस हजार रुपये चुरा कर ले गए। उपरोक्त घटना उपरोक्त घटना की गंभीरता को देखते हुए श्रीमान पुलिस अधीक्षक महोदय के द्वारा एक विशेष टीम का गठन किया गया। विशेष टीम के द्वारा लगातार प्रयास किया गया और अड़तालीस घंटे के अंदर चोरी का खुलासा किया गया है। इसके अंदर दो आरोपी, जिसमें कान्हा पिता जयमल और राम सिंह पिता लक्ष्मण को गिरफ्तार किया गया है। उनके कब्जे से कुल नौ हजार रुपये जब्त किए गए हैं और दो मोबाइल जब्त किए गए हैं। इसके अतिरिक्त इनके द्वारा तीन अन्य आरोपियों के साथ ये घटना घटित होना बताया है। तीन अन्य आरोपियों की तलाश जारी है। उपरोक्त अपराध में श्रीमान पुलिस अधीक्षक महोदय के द्वारा पाँच हजार रुपये का रिवार्ड जो टीम के द्वारा अड़तालीस घंटे में सफलता पाई है, उसको घोषित किया है।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा channel S W twenty four news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।